आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, let us have a look at the question first of all. So why did foreigners first establish the modern towns in India? So इस क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि जो फॉरेनर्स आए थे उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट जो थी वो मॉडर्न टाउन्स की क्यों करी थी India के अंदर, राइट right? या वो ही पहले क्यों थे जिन्होंने मॉडर्न टाउन्स का जो है एस्टैब्लिशमेंट किया भारत के अंदर। सो, ये क्वेश्चन का आंसर हमें देना है, right. So foreigners, right, foreigners first established, first established modern town, right, modern towns in India. The reason is, ऐसा उन्होंने ही क्यों किया? Because जब फॉरेनर्स यहाँ पे आए, फॉरेनर्स बोले तो अगर हम फॉरेनर्स की बात करें तो कौन-कौन से पोर्टुगीज हो गए, ब्रिटिशर्स हो गए, राइट। सो ये जब भारत आए तो इन्होंने सबसे पहले जो अपना फुटहोल्ड था वो डेवलप्ड और ट्रेडिंग पोर्ट्स के ऊपर इन्होंने अपना जमाया। ओके, सो जब ये India आए, when they came to India, right, when they came to India, right, uh, they established और we can say, uh, ये सबसे पहले इन्होंने अपना फुटहोल्ड जो है वो कहाँ पे इन्होंने एस्टैब्लिश किया? Let me just write it properly. So इन्होंने अपना फुटहोल्ड जो है वो इन्होंने एस्टैब्लिश किया था, uh, places like Surat, right, Daman, Puducherry, right, Goa. So इन प्लेसेस में किया था और ये ऑलरेडी क्या थे, डेवलप्ड पोर्ट्स थे, राइट। ये क्या थे, ये ऑलरेडी डेवलप्ड पोर्ट्स थे, ओके। और इन पोर्ट्स की हेल्प से ये अपनी सारी ट्रेडिंग करते थे और धीरे-धीरे उन पोर्ट्स के आसपास, अ, के इलाके जो है वो इनकी वजह से क्या होने लग गए और ज्यादा डेवलप्ड होने लग गए। और यही कारण था कि फॉरेनर्स पहले वो बने जिन्होंने मॉडर्न टाउन, टाउन्स को जो है भारत के अंदर एस्टैब्लिश करना शुरू किया, राइट। Because वो एक ऐसे देश से आ रहे थे जहां पे ऑलरेडी मॉडर्नाइज जो, अ, कल्चर था वो स्टार्ट हो चुका था और हम ऐसे कह सकते हैं कि वहां पे ऑलरेडी जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन था वो वहां पे हो चुका था। तो उन्होंने उसका रेप्लिकेशन जो है, अ, इन पोर्ट्स के आसपास करना शुरू किया और धीरे-धीरे करके हमें मॉडर्न टाउन्स, अ, जो है भारत के अंदर देखने को मिलने लग गए। I hope this is clear to you. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।